बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel Foods Chain. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Homemade Tomato Ketchup की बहुत ही आसान रेसिपी, जो कि हम बहुत इजी स्टेप्स को फॉलो करते हुए बनाएंगे। तो जल्दी से चलेंगे रेसिपी की तरफ, लेकिन उससे पहले हम इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। केचप बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए होंगे टमाटर। मैंने यहाँ पर तीन किलो टमाटर लिए हैं और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल फ्रेश हैं। इनको मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। कोशिश करें कि जब भी आप केचप के लिए टमाटर लें तो वो अच्छी क्वालिटी के हों, बिल्कुल रेड कलर के हों और फ्रेश हों। उससे एक तो केचप का टेस्ट बहुत अच्छा बनेगा और उसकी शेल्फ़ लाइफ भी बढ़ जाएगी। इसके अलावा चाहिए होगी हमें चीनी। ये मैंने ली है वन एंड हाफ़ कप और बाद में अपने टेस्ट के मुताबिक आप इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसके साथ ही हमें चाहिए कुछ स्पाइसेस, जिसमें है कश्मीरी लाल मिर्च वन टेबल स्पून। अगर आप इसकी जगह पर सादा लाल मिर्च का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप वन टेबल स्पून के बजाय हाफ़ टेबल स्पून का इस्तेमाल करेंगे। नमक मैंने लिया है वन टीस्पून और काला नमक लिया है हाफ़ टी स्पून। अगर आपके पास काला नमक नहीं है तो आप उसकी जगह पर सादा नमक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। लहसुन के जवे लिए हैं मैंने तकरीबन दस से बारह अदद। ये देसी लहसुन है इसलिए साइज़ में छोटा है। अगर आप दूसरे वाला इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप चार जवे भी ले सकते हैं। इसके अलावा चार लौंग लिए हैं मैंने और एक इंच का टुकड़ा दालचीनी का लिया है। और इसके अलावा हमें चाहिए सफ़ेद सिरका एक कप के बराबर। अब हम जल्दी से इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम टमाटरों को टुकड़ों में काट लेंगे। आप इसके चार या छः जितने भी टुकड़े करना चाहें आप कर सकते हैं। और ये जो इसका वाइट वाला पार्ट आपको नज़र आ रहा है इसको मैं काट लूँगी। ये देखें, इसको इस तरह से अलग कर लें और इसी तरह से बाकी के टमाटरों को भी हम काट लेंगे। ये स्टेप इतना ज़रूरी नहीं है, अगर आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसकी सिंपल कटिंग कर लें, लेकिन उसके लिए आपको इसमें फ़ूड कलर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। मैं इसमें किसी फ़ूड कलर का इस्तेमाल नहीं करने वाली, इसलिए मैं इसको सिर्फ रेड वाले पार्ट को केचप में डालूँगी ताकि केचप का कलर बहुत ज़बरदस्त आए। सारे टमाटर काट लेने के बाद अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब इन सारे कटे हुए टमाटरों को मैं एक बर्तन में डाल दूँगी। फ्लेम मैंने ऑन कर दी है और अब इसमें डाल दूँगी मैं दालचीनी और लौंग, साथ ही जाएगा इसमें लहसुन। और अब हम इन्हें ढककर तकरीबन एक घंटे के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। और यहाँ पर मैंने बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया, ये अपने ही पानी में गल जाएंगे। यहाँ पर टमाटरों को पकते हुए तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट हो चुके हैं और मैं आपको एक बार चेक करवा देती हूँ। ये देखें, इसमें काफ़ी ज़्यादा पानी है जो कि टमाटरों का अपना ही पानी है और ये इसमें आसानी से गल जाएंगे। अब हम इनको ढककर मज़ीद तीस मिनट के लिए पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। इस सारे प्रोसेस को तकरीबन पचास से साठ मिनट लगेंगे और ये सारा पानी खुश्क हो जाएगा।
तकरीबन हमें इन्हें पकाते हुए 50 से 60 मिनट हो चुके हैं और ये देखें, मैं आपको दिखाती हूँ। इस पॉइंट पर इसमें काफ़ी हद तक पानी भी खुश्क हो चुका है और ये अच्छी तरह से गल भी चुके हैं। अब मैं फ्लेम ऑफ़ कर दूँगी। आपने इस पानी को बिल्कुल खुश्क नहीं करना, इसमें थोड़ा सा पानी हम रहने देंगे क्योंकि हमने इनको ब्लेंड करना है और उससे हमें ब्लेंड करने में आसानी होगी, लेकिन उससे पहले हम इनको ठंडा कर लेंगे। इनको ठंडा कर लेने के बाद इसमें से मैं दालचीनी का टुकड़ा और लौंग अलग कर लूँगी। अब हम इन्हें डिस्कार्ड कर देंगे क्योंकि इनका टेस्ट टमाटरों में जा चुका है। और अब हम इन्हें ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड कर लेंगे और टोमेटो प्यूरी तैयार कर लेंगे। बहुत अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे हम इनको और इसी तरह से बाकी की टोमेटो प्यूरी भी तैयार कर लेंगे। ब्लेंड करने के बाद हम इस टोमेटो प्यूरी को छलनी की मदद से छान लेंगे ताकि बीज और छिलके अलग हो जाएं। और ये देखें, यहाँ पर मैं स्पून की मदद से इसको छान रही हूँ। इससे बीज और छिलके अलग हो जाएंगे और टोमेटो प्यूरी बर्तन में चली जाएगी। इस स्टेप में आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन इससे केचप का टेक्सचर बहुत ही स्मूथ बनेगा। बिल्कुल वैसे जैसे बाज़ार के केचप का टेक्सचर होता है, आपको बिल्कुल वैसा टेक्सचर मिलेगा। सारी टोमेटो प्यूरी को छान लेने के बाद अब हम इसको पकाएंगे। यहाँ पर मैंने उसी बर्तन को अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है ताकि इसमें कोई बीज और छिलका ना हो और इसमें डाल देंगे सारी टोमेटो प्यूरी को। फ्लेम मैंने ऑन कर दी है और अब हम इसको दोबारा से लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। अब इसमें मैं डाल दूँगी चीनी। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सारी चीनी इसमें हल हो जाए। यहाँ पर मैं आपसे एक छोटी सी टिप शेयर करना चाहूँगी कि जब भी आप केचप को कुक करें तो उसके लिए आप खुले और गहरे बर्तन का इस्तेमाल करें, क्योंकि इस पॉइंट पर जब इसमें बबल्स बनने लगेंगे और वो जब उड़ेंगे तो एक तो मेस क्रिएट होगा और दूसरा हाथों को भी नुकसान पहुंच सकता है, इसलिए एहतियात बेहतर है। इसमें अब मैं डाल दूँगी बाकी के स्पाइसेस और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस पॉइंट पर आप इसमें मीठा भी चेक कर सकते हैं, अगर आपको कम लगे तो आप थोड़ी सी चीनी मज़ीद शामिल कर दें। अब इसमें मैं डाल दूँगी सिरका, इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर उस वक्त तक के लिए जब तक कि ये गाढ़ी ना हो जाए। केचप को पकाते हुए हमें तकरीबन 20 मिनट हो चुके हैं और ये देखें, ये काफ़ी हद तक थिक भी हो चुकी है और इसका कलर भी काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है। इस पॉइंट पर अगर आपको ज़रूरत महसूस हो तो आप इसमें थोड़ा सा फूड कलर भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन मुझे इसकी ज़रूरत महसूस नहीं हो रही क्योंकि ये इसका बिल्कुल परफेक्ट कलर आया है। अब हम इसे एक प्लेट में डालकर चेक कर लेंगे कि ये पक चुकी है या अभी हमें इसे मज़ीद पकाना है। और ये देखें, प्लेट को थोड़ा सा तिरछा करेंगे तो ये बह रही है, इसमें अभी थोड़ा सा पानी मौजूद है। इसको भी हम 10 से 15 मिनट तकरीबन मज़ीद पकाएंगे ताकि ये सारा पानी खुश्क हो जाए। इसमें अब हम साथ साथ चम्मच चलाते रहेंगे ताकि ये साथ ना लग जाए।
तकरीबन 10 मिनट मज़ीद कुक करने के बाद ये कुछ इस तरह की हालत में आ जाएगी और ये देखें, अब हम इसको दोबारा से चेक करते हैं। जब आप इस प्लेट को थोड़ा सा तिरछा करेंगे तो ये देखें ये बह नहीं रही और जब आप इसको फिंगर की मदद से चेक करेंगे तो ये दोनों किनारे आपस में नहीं मिल रहे, ये इसके पक जाने की निशानी है। केचप बिल्कुल तैयार है। अब हम फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इसको अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद केचप मज़ीद थिक हो गई है और इसकी थिकनेस चेक करें आप, इसका कलर देखें कितना खूबसूरत लग रहा है और कितना ज़बरदस्त टेक्सचर है इसका। आप इसको किसी भी एयर टाइट बर्तन में महफूज करके रख सकते हैं तकरीबन तीन हफ्तों के लिए फ्रिज में। अगर बर्तन शीशे का हो तो ज़्यादा बेहतर है, उसमें ये जल्दी ख़राब नहीं होगी। तो ये थी आज की बहुत ही ज़बरदस्त होम मेड Tomato Ketchup की रेसिपी जो कि आप बहुत ही आसानी से घर पर तैयार कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। और साथ ही अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह किसी और अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।